तो अप्रेंड मेरे नेल देखिए यह नकली नेल है और यह मैंने हाथों को कितना खुबसूरत बनाया है नकली नेल लगाके तो मेरे और बड़े नहीं है और यह नकली नेल है और यह बहुत ज्यादा मजबूती से लगे आप कोई भी वर्क कीजिए काम कीजिए यह निकलने वाला नहीं है और वह किस लिए ना निकलेगा यह तो आप लोगों को वीडियो देखके पता चलेगा कि इतनी मजबूती इसमें कहां से है तो चलिए श्टार्ट करते हूं ज्यादा वाते ना करते हुए अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक से जरू क किजिएगा और मेरे चैनल पर नहीं हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो चलिए मैं इस नेल की मजबूती के कारान बताती हूं कि यह क्यों नहीं निकलेगा तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड आप यह देखिए कि मैं यह 10 रुपाय मैं मेरे मार्केट से लेकर आए थी और मुझे कभी भी जाना हो साथी फंसन मैं तो मैं इतना ही मेरे च लाले थी क्योंकि आप लोग वी हो तो पालर में जाएंगा मेहन लगते हैं तो जैसे आप四 वार मेचना कि ईक्योंते हैं तो सिर्फ और जादा बजब productions in को संसक्री vedबना लेकिन यह मैंने प्लेंट सिर्फ 10 रुपाई की बजट में ही खरीदा है, यह लोकल मार्कर से लिया, तो मैंने नेल को मतलब अपने नेल से नाप लिया है, जितना मुझे मतलब रखना है, बड़ा चोटा और अपने नेल के हिसाब से मैं इसको कट करके, और जो नेल कटर होता जो पीछे खुद्रस रहता हो उसमें घिसके मैंने बराबर कर लिए जैसे कि आप दो लोग देख रहे थे तो इसको दूसरे वाले को भी मैं अपने नेल से ना पलूंगे उसी हिसाब से कट करूंगे तो फ्रेंड क्या होता है ऐसे करनें बहुत ही खुबसूरा हाथ लगते है और फिर इसके बाद मैंने पांचो को बराबर उसी फिंगर अपनी नेल के हिसाब से काट लिया है और रग दिया है अब सेट करके फिर इसके बाद मैंने ग्रीन कलर की मतलब ली है नेल पॉलिश आपकी जो पसंद हो आप वो कलर ले सकते हैं यहां मैंने ग्रीन कलर लिया है तो इसमें मैं दो तीन कोट लगा लूँगी फिर आप बिल्कुल भी मतलब यह ना सोचिए कि यह सस्ता दस रुपए का तो अपके हाथ अच्छे लगेंगे तो आपको अच्छा बनाना है उसको यह प्लेन आते हैं वाइट कलर के आपको इसमें कोई बीन कलर करके नेल पेंट होता यह बिल्कुल भी मतलब नुक्सान नहीं करेंगे तो मैं बिल्कुल जहां नेल लगाए जाते हैं लिके पास लगाएंगे वहां मैं हलका हलका लगा लूँगे और इसको चिपका लूँगे तो फिरन यह बिल्कुल अभी आप मस्सोचिएगा कि हमारे नेल खराब हो ज जानते हैं कि फेवी के बहुत ही ज्यादा मतलब मजबूत होता है निकलता नहीं आप साधी फंसन में जा रहें कुछ भी काम करिए यह बिल्कुल नहीं निकलने वाला और आगर आप सोचे कि आप मेरे खराब हो जाएंगे तो बिल्कुल भी नहीं मैं ऐसे ही चिपकाती हू निकलाते हैं थोड़ा साप नीचे जुकाओ गया आंगे साथ से तो निकलाएंगे जब तक आप नहीं निकालोगे तो यह नहीं निकलेंगे और बिल्कुल भी आपकी फिंगर मतलब खराब नहीं होंगे तो ऐसा ही मैं पांचों को चिपका लूँगी अपने हाथों को खु नीचे कमेंट बॉक्स में बताईएगा कि कैसा लगा है तो चली मैं मिलती हूँ आपको नेश्ट वीडियो में जब तक के लिए बाइबाइबाइब